संसद भवन की नई बिल्डिंग के उद्घाटन वाले विवाद के बीच सबकी नजरें एक बार फिर से मायावती की तरफ घूम गई है, क्योंकि इस मामले में मायावती का क्या फैसला है ये अभी तक पूरी तरह से साफ नहीं हो पाया है। अगर मायावती ने इस मामले में कोई बड़ा फैसला लिया तो यूपी की राजनीति में इसका बड़ा प्रभाव संभव है। वैसे भी इस बात की उम्मीद ज्यादा है कि क्योंकि मायावती Congress के साथ जाएगी, ये बात फिलहाल के लिए नामुमकिन सी दिखाई देती है।
अट्ठाईस मई को जब प्रधानमंत्री मोदी नए संसद भवन का उद्घाटन करेंगे तो वहां मौजूद राजनीतिक दलों पर भी सबकी नजर होगी, क्योंकि उन्नीस दलों ने संयुक्त रूप से चिट्ठी जारी कर ये संदेश पहुंचाने की कोशिश की है कि जो भी दल इस कार्यक्रम में जाएगा उसकी मौजूदगी पर सवाल खड़े होंगे। अब सबसे बड़ा सवाल बसपा सुप्रीमो मायावती के सामने है, क्योंकि यूपी में बसपा के दस सांसद हैं और सवाल यह है कि अब मायावती इस मामले में क्या फैसला लेती हैं।
ये दो तरह की राजनीति से बसपा को बाहर आना होगा, या तो वो भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ लड़े और वो स्पष्ट आ, सामने आए। और यही वजह है कि अगर आप देखिए तो लखनऊ नगर निगम में केवल एक सीट आई है बसपा की, पूरे उत्तर प्रदेश में एक विधायक जीता। तो अगर उन अगर वो अपनी विश्वसनीयता उन्होंने अपने मतदाताओं में ना खोई होती तो ये पर, ये परिणाम ना होते।
बसपा का आखिरी फैसला मायावती ही लेती है। ऐसे में हर किसी को उनकी प्रतिक्रिया का इंतजार है। Congress तो विधानसभा चुनाव के वक्त से ही मायावती को साथ जोड़ने की कोशिश कर रही है, लेकिन मायावती ने विधानसभा का चुनाव भी अकेले लड़ा था और Lok sabha का चुनाव भी अकेले लड़ने को तैयार हैं।
राजनीति नहीं कर रहे हैं, भारत के संविधान की रक्षा कर रहे हैं, भारत की परंपराओं की रक्षा कर रहे हैं, राष्ट्रपति की गरिमा की रक्षा कर रहे हैं, उपराष्ट्रपति की गरिमा की रक्षा कर रहे हैं। राजनीति नहीं, घटिया राजनीति भाजपा कर रही है। आखिरी।
बसपा ने दो हज़ार उन्नीस में सपा के साथ मिलकर चुनाव लड़ा था, लेकिन नतीजा कुछ खास नहीं रहा। वहीं Congress को ये उम्मीद है कि अगर उसे मायावती का साथ मिल गया तो वो सबसे बड़े सियासी राज्य में बड़ा उलटफेर कर सकती है। लेकिन मायावती के बयानों को देखकर ये समीकरण फिलहाल तो नामुमकिन नजर आ रहा है, क्योंकि चौबीस घंटे पहले ही मायावती ने Congress पर चुभने वाला हमला करते हुए लिखा था, दलित और मुस्लिम समाज को सत्ता में भागीदारी के लिए सजग हो जाना चाहिए। कर्नाटक में दलित और मुस्लिम समाज ने एकजुट होकर Congress को जिताया, लेकिन सरकार के गठन में दोनों वर्गों की उपेक्षा की गई। Congress अपने बुरे समय में दलित और मुस्लिम समाज को याद करती है और सत्ता मिलते ही दलित और मुस्लिम समाज के लोगों को दरकिनार कर देती है।
एक तरफ मायावती कर्नाटक नतीजों को लेकर Congress के खिलाफ मोर्चा खोलकर खड़ी है, तो उनके ही सांसद पार्टी लीग से हटकर बातें कर रहे हैं। अमरोहा से बसपा सांसद कुंवर दानिश अली ने दो हज़ार अठारह के कर्नाटक चुनाव के दौर की एक तस्वीर ट्विटर पर शेयर की और लिखा, कर्नाटक में जे डी एस Congress सरकार के शपथ ग्रहण समारोह के अवसर पर दो हज़ार अठारह में इसी दिन विधानसभा में विपक्षी दलों के दिग्गजों की मेजबानी करना मेरे लिए एक यादगार क्षण था। विपक्षी एकता की आवश्यकता आज पहले से कहीं अधिक है। आओ हम सब एक हो जाएं। दानिश अली ने जो तस्वीर शेयर की उसमें मायावती, सोनिया गांधी, राहुल गांधी, ममता बनर्जी और चंद्रबाबू नायडू समेत कई विपक्षी दलों के नेताओं के साथ वो नजर आ रही हैं। लेकिन मौजूदा दौर में ये तस्वीर दोबारा उभर पाएगी, ये मुश्किल नजर आ रहा है। ABP Ganga के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।